आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, प्रश्न है वह प्रतिरोध जो कि 0.2 हेनरी के प्रेरकत्व के श्रेणी क्रम में जोड़ा जाए ताकि 50 हर्ट्ज की आवृत्ति पर धारा और विद्युत वाहक बल के मध्य कलांतर 45 अंश हो होगा। ऑप्शन ए है 6.28 ओम, ऑप्शन बी है बासठ दशमलव आठ ओम, ऑप्शन सी है 628 ओम, ऑप्शन डी है 31.4 ओम। ठीक है, तो हमें क्या ज्ञात करना है, हमें ज्ञात करना है प्रतिरोध का वैल्यू। ठीक है, तो यहाँ एक प्रतिरोध ले लिए हैं जिसका वैल्यू है आर। ठीक है, तथा यहाँ से एक प्रेरकत्व इसके श्रेणी क्रम में जोड़ दिए हैं जिसका वैल्यू है यह है 0.2 हेनरी। ठीक है, तथा यहाँ से इसको एक प्रत्यावर्ती वोल्टेज स्रोत वी से जो था हमें स्रोत की आवृत्ति दी गई है यह है 50 हर्ट्ज। ठीक है, तो यहाँ से अगर आर एल परिपथ के लिए फेजर आरेख बनाए तो हमारा जो फेजर आरेख बनेगा यह कुछ इस प्रकार का बनेगा। तो यहाँ से क्या किया है, हमने धारा आई को रेफरेंस लिया है। ठीक है, हम जानते हैं कि प्रतिरोध के सिरों का विभवांतर वी आर और धारा किसमें होते हैं, दोनों समान कला में होते हैं। तो यहाँ से वी आर और आई किसमें है, दोनों समान कला में है। उसी प्रकार प्रेरकत्व के सिरों का विभवांतर क्या होता है, धारा से 90 डिग्री अग्रगामी होता है। तो यहाँ से वी एल क्या है, धारा से 90 डिग्री अग्रगामी है। ठीक है, तथा हम यहाँ से इस परिपथ का जो हमारा परिणामी विभवांतर है ये कितना है, यह है वी। ठीक है, तो यहाँ से हमारा जो परिणामी विभवांतर है यह है वी। ठीक है, तो यहाँ से देखें तो यह क्या बन रहा है, यह एक बन रहा है समकोण त्रिभुज। ठीक है, तथा हमें प्रश्न में दिया गया है कि धारा और विद्युत वाहक बल के मध्य कलांतर कितना है, यह है 45 अंश। तो यहाँ से हमारा परिणामी विद्युत वाहक बल है यह है वी। ठीक है, तथा धारा यह है आई। तो इसके मध्य जो कलांतर है यह कितना दिया गया है, यहाँ से यह दिया गया है फाई इक्वल टू है 45 अंश। ठीक है, तो यहाँ से देखें तो यह क्या बन रहा है, एक समकोण त्रिभुज बन रहा है। तो हम जानते हैं कि समकोण त्रिभुज में क्या होता है, टेन थीटा इक्वल टू क्या होता है, ये होता है लंब बटे आधार। क्या होता है, लंब बटे आधार। ठीक है, तो यहाँ से टेन फाई इक्वल टू लिखेंगे तो कितना हो जाएगा, टेन फाई इक्वल टू ये हो जाएगा लंब का वैल्यू कितना है, यहाँ से यहाँ तक का वैल्यू कितना वी एल, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का वैल्यू कितना है, यह है वी एल। ठीक है, तो यह हो जाएगा वी एल बटे आधार का वैल्यू कितना है, यह है वी आर, तो यह हो जाएगा वी आर इक्वल टू हो जाएगा, यहाँ से वी एल को क्या लिख सकते हैं, ये हो जाएगा आई इंटू एक्स एल, जहाँ एक्स एल है यह है प्रेरकीय प्रतिघात। उसी प्रकार वी आर को लिख सकते हैं, यह हो जाएगा आई इंटू आर. ठीक है, तो यहाँ से आई आई क्या हो गया, कैंसिल हो गया। तो यहाँ से फाई इक्वल टू कितना हो जाएगा, टेन फाई इक्वल टू ये हो जाएगा एक्स एल बटे आर. ठीक है, तथा हम जानते हैं कि प्रेरकीय प्रतिघात एक्स एल इक्वल टू ये होता है ओमेगा इंटू एल, जहां ओमेगा होती है कोणीय आवृत्ति तथा ओमेगा इक्वल टू होता है टू पाई एफ। तो यहाँ से एक्स एल इक्वल टू कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा two pi F into L. तो यहाँ से एक्स एल इक्वल टू ये हो जाएगा टू पाई इंटू एफ का वैल्यू कितना है, यहाँ से आवृत्ति का वैल्यू है यह है पचास हर्ट्ज, तो ये हो जाएगा पचास गुणित यहाँ से एल का वैल्यू कितना है, यह है जीरो दशमलव दो, तो हो जाएगा जीरो दशमलव दो इक्वल टू, यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे तो एक्स एल इक्वल टू यह आ जाएगा बीस पाई, ठीक है। तो यहाँ से टेन फाई इक्वल टू कितना हो जाएगा, यहाँ से टेन फाई इक्वल टू हो जाएगा, एक्सएल का कोई वैल्यू कितना है, यह है बीस पाई, तो हो जाएगा बीस पाई बटे आर. उसी प्रकार यहाँ से फाई का वैल्यू कितना है, यह है पैंतालीस अंश, तो इसको लिख सकते हैं, ये हो जाएगा पैंतालीस अंश, ठीक है। तथा हम जानते हैं कि टेन पैंतालीस का वैल्यू कितना होता है, ये होता है वन, ठीक है। तो यहाँ से वन इक्वल टू कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बीस पाई बटे आर, ठीक है। तो यहाँ से प्रतिरोध आर इक्वल टू कितना हो जाएगा, यहाँ से ये हो जाएगा आर इक्वल टू हो जाएगा बीस पाई इक्वल टू हो जाएगा, ये हो जाएगा बीस गुणित पाई का वैल्यू होता है, ये होता है तीन दशमलव एक चार। तो यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे तो आर का वैल्यू हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्सटी टू पॉइंट एट ओम, ठीक है, बासठ दशमलव आठ ओम। तो ये हो जाएगा हमारा आंसर जो हमें प्रश्न में पूछा गया था। तो यहाँ से हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बासठ दशमलव आठ ओम। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।